नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर padtal duniya bhar ki। Ukraine युद्ध एक साल और जिस तरह से इसने बड़े पैमाने पर विश्व कूटनीति को प्रभावित किया, जिस तरह से देशों को खेमों में बांटा, वह अपने आप में सबसे मारक परिघटना है 2022 की और 2023 में जिस तरह से इसका स्केल बढ़ रहा है, जिस तरह से युद्ध युद्ध और युद्ध तमाम तरफ से इसकी आवाजें आ रही हैं, ये हमें और आपको डरा रही हैं। अब देखिए, एक साल होने पर जिस तरह से स्थितियां बदलती हैं, जिस तरह से अमेरिका, अमेरिकी राष्ट्रपति पहुंचते हैं Ukraine, हाथ में हाथ डालकर चलते हैं कीव में और संदेश देते हैं पूरी दुनिया को कि अमेरिका खड़ा है Ukraine के साथ, निशाने पर है रूस। और इसके बदले में रूस और Putin जवाब देते हैं कि पश्चिमी देश हथियार देने से बाज आएं, नहीं तो जो लोग रूस के खिलाफ हथियार दे रहे हैं, रूस उन्हें भी निशाने पे ले सकता है। यानी मामला बहुत साफ है, सीधे सीधे बताया जा रहा है कि युद्ध बढ़ रहा है और इसमें महाशक्तियों का टकराव बहुत साफ साफ दिखाई दे रहा है। और इसी दरमियान आप देखिए कि कई दुनिया के देश जो खुलकर कह रहे हैं कि वे युद्ध में हिस्सा नहीं लेना चाहते, अमेरिका की दादागिरी को बर्दाश्त नहीं करेंगे, इसमें बहुत अहम पहलकदमी हुई है लातिन अमेरिका के इन देशों से, Venezuela, Colombia, Peru, Brazil, Argentina. इन्होंने तो खुलकर कहा, साफ साफ शब्दों में कहा कि हम Ukraine को हथियार नहीं देंगे। और ये देश इसलिए खास हैं क्योंकि इन तमाम देशों के पास रूस के पुराने हथियार हैं। और हम सब ने देखा कि यूरोपियन यूनियन सहित अमेरिका ने पूरा दबाव बनाया कि ये तमाम देश हथियार भेज दें Ukraine को ताकि युद्ध हो सके। सिर्फ दुनिया का यही हिस्सा है जो खुलकर कह रहा है कि उसे युद्ध नहीं, शांति चाहिए। आखिर क्या हो रहा है, क्या होगा, इस पर हम चर्चा करेंगे prabir purkayastha से। प्रबीर, Ukraine युद्ध को एक साल हो रहे हैं और इसी दरमियान हमें दिखाई दे रहा है बहुत तेजी से अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति बदल रही है। हमने देखा, दुनिया ने देखा कि किस तरह से अ, अमेरिकी राष्ट्रपति पहुंचते हैं Ukraine, वहां मुलाकात करते हैं, भरोसा दिलाते हैं कि वो खड़े हैं उनके पक्ष में। ठीक उसके बाद हम देखते हैं कि रूस के जो राष्ट्रपति हैं, रूस के जो राष्ट्रपति हैं Putin, वो भी एड्रेस करते हैं, वो संबोधित करते हैं। आखिर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में क्या चल रहा है, किस तरफ बढ़ रही है Ukraine युद्ध की कूटनीति?
देखिए, युद्ध के परिप्रेक्ष्य में ये बातें हो रही है। साफ है कि युद्ध अभी भी बरकरार है और नेटो की पूरी शक्ति इस वक्त इस युद्ध में Ukraine के पीछे है, क्योंकि हथियार की जो बात हो रही है साफ है, टैंक हो, शेल्स हो, आर्टिलरी हो, हाईमार्स जैसे दूरगामी अटैक वेपन्स हो जो कि काफ़ी 80 किलोमीटर तक पीछे पहुँच सकता है, इससे भी पीछे पहुँचने का संभावना है। इस तरह के हथियारों के बात तो चली रही थी, दी जा रही थी। अब उस पर टैंक्स भी शामिल हुआ और जो ही Ukraine को टैंक्स देने की बात हुई, ये देशों ने कमिट किया कि हम टैंक्स देंगे, जर्मनी कहा लेपर्ड टू टैंक्स देंगे, अमेरिका ने कहा टैंक्स दे, टैंक्स दे।
हाँ, होड़ सी लग होड़ सी लग गई कि हम ये दे रहे हैं, हम ये दे रहे हैं, नेटो देश जो हैं। जी
नहीं देखिए, टैंक युद्ध को आज दूसरा मोड़ देता है, क्योंकि अमेरिकी जर्मन टैंक के सहारे, यूके के टैंक्स के सहारे और लेपर्ड टैंक्स और भी यूरोपियन देशों के पास है, उसके सहारे एक अटैक Ukraine करे। और ये संभावना है कि अटैक में अगर आप देखें टैंक्स के अटैक अगर हो तो संभावना है इस तरह के अटैक अगर करेंगे तो क्राइमिया को ये अलग कर सकते हैं। रूस की जो इनके साथ जो लगवा इलाका इस वक्त पूरा इलाका लगवा इलाका है रूस से क्राइमिया तक पहुँचने की, उसको दिखंडित करने की संभावना होती है। तो एक तरफ से लग रहा है कि अमेरिका और और दूसरे नेटो देशों की ये सहायता जो दे रहे हैं, टैंक की सहायता दे रहे हैं, यहाँ की जो लड़ाई हो रही है, बखमुत की जो लड़ाई होती है उसके लिए नहीं, पर यहाँ एक काउंटर अटैक करें।
जी,
और
मतलब आपका बहुत कहना अहम है कि ये सारा मामला चल रहा है इसको घेरने के लिए।
क्राइमिया तो केंद्र बिंदु रहा ही है, क्योंकि रूस के लिए क्राइमिया की महत्व बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये सेवास्टोपोल जो उनकी हार्बर है उस पर ब्लैक सी की उनकी फ्लीट वहाँ रहती है, और जिसको कहते हैं वार्म वाटर पोर्ट, जो फ्रीज नहीं करता जाड़े में, सिर्फ क्राइमिया ही उनके लिए सेवास्टोपोल ही एकमात्र बंदरगाह है जहाँ पर ये डीप फ्रीज नहीं होता है।
जी
तो ब्लैक सी की फ्लीट रूस के लिए ये अहमियत रखती है को मेडिटेरेनियन पहुंच सकती है, सीरिया के तट पे पहुंच सकती है, वो सब बंद हो जाएगा अगर क्राइमिया बंद हो जाता है उसके लिए। तो ये जो स्ट्रेटेजिक सवाल है, इसीलिए रूस क्राइमिया को कभी छोड़ने वाला नहीं है। अगर महायुद्ध इसके लिए हो जाए अलग बात है, पर ये इस तरह के जंग में छोड़ने वाला नहीं है।
हम्म,
तो ये जो अटैक की जो डायरेक्शन है वो क्राइमिया की तरफ है, लग रहा है, इसीलिए टैंक्स की जो बातें हो रही है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि, और ये सिर्फ यहाँ नहीं, किसी भी एक्सिस में अगर अटैक होता है तो ये दिखंडित हो जाएगा और तब क्रीमिया रूस के लिए सिर्फ समुंदर से जाना ही संभव है।
जो टैंक्स का टैंक्स का सारा का सारी बातें हो रही हैं,
कर्श ब्रिज यहाँ पर है, पर आप जानते हैं उसको गिराना या उसको अटैक करना आसान है।
जी जी,
वो ब्रिज अगर गिर जाता है तो
तो रूस के पास कोई रास्ता नहीं रहता है जमीन से सीधे, हाँ जमीन से।
जहाज के अलावा ज़मीन से पहुंचने के लिए रास्ता नहीं रहेगा। तो लगता है कि ये एक परिप्रेक्ष्य है जिसके लिए इसको सुसज्जित किया जा जा रहा है Ukraine को, इस तरह से इसको वो पेश करे, इधर अटैक करे और एक स्ट्रेटेजिक डिफीट शिकस्त एक रूस के लिए हो सकता है अगर इस तरह से अटैक सक्सेसफुल होता।
जी। जी।
तो ये ये जो है दुनिया के लिए खतरनाक स्थिति है, क्योंकि अगर इस तरह से चलता रहा और जो बातें भी अभी हो रही है जिसलिए Putin ने काफ़ी
क्योंकि देखिए Putin ने जो कहा है वो बहुत मतलब बहुत शब्द उनके नपे तुले शब्द हैं। उन्होंने साफ कहा है कि उनको चेतावनी दी है कि जो लोग भी इसमें मिलिट्री एड Ukraine को दे रहे हैं उनके खिलाफ भी वो मिलिट्री एक्शन में जा सकते हैं।
तो ये इसकी बात आई है इस पहलू में जब ये बातें चल रही है उसकी हवाई जहाज़ दी जाए, एफ फिफ्टीन दी जाए, और भी एक बार शुरू होता है जानते हैं एफ फिफ्टीन के बाद कहेंगे एफ थर्टी फाइव दें और भी हवाई जहाज़ दें, तो इसमें रूस के ऊपर अटैक होने की संभावना तब जगता है।
मतलब जो अभी टैंक वाला है, टैंक वाला इधर है, और अगर वो प्लेन्स का मामला होता है तो वो कहीं भी अटैक हो सकता है।
कहीं भी Ukraine के हाथ में अगर चला गया तब Ukraine क्या करेगा, Ukraine तय करेगा। अगर Ukraine ये तय करता है तब साफ है कि अगर उसको लगता है कि हम कहीं शिकस्त खा रहे हैं तो हम रूस पर डायरेक्ट हमला हम कर सकते हैं, क्योंकि रूस हम पर हवाई हमला कर रहा है, हमारी अधिकार है हम हवाई हमला करें। तो अगर उस दिशा में पहुंचता है तो रूस का ये कहना है कि जो हथियार इस तरह के हथियार दे, दे रहे, अब तक नहीं कहा, अब तक टैंक्स दे रहे थे, आर्टिलरी दे रहे थे, आर्टिलरी शेल्स दे रहे थे, बहुत सारे ऐसे रसद दे रहे थे, पर रूस ने ये नहीं कहा था कि जो ये आप दे रहे आर्म्स एमुनेशन वगैरह दे रहे, हम मिलिट्री कार्रवाई कर सकते आपके खिलाफ भी, ये नहीं कहा।
हम बदला, हम एक बदले की कार्रवाई में जाएंगे,
पर जब हवाई जहाज की बात आए, इसके बाद Putin एक साल होने जा रहा है, कहा कि शांति के रास्ते पे आए, नेगोशिएशंस करें, और अगर उसको आप बढ़ाना चाहते हैं, ऐसे हथियार देना चाहते हैं जो हमारे शहरों को अटैक कर सकता है, तो आपको भी हम मानेंगे, इस पे शिरकत कर रहे हैं लड़ाई में, हमलावर देश के तौर पे मानेंगे।
मतलब हमलावर देश के तौर पे मानेंगे।
और हकीकत तो ये है कि अगर आप इस तरह के आर्म्स एमुनिशन दे रहे हैं तो आप हमलावर देश की जो संज्ञा है, संज्ञा है इस डेफिनेशन में आप पढ़ते हैं। तो अभी तक भी ये इन्होंने नहीं कहा इस चीज़ को, बट ये बात तो सही है कि जो इस तरह के हथियार जंग के दौरान देता है उसको हमलावर देश की आ, माना जा सक माना जा सकता है।
जी। माना जाता है, उसका
और Putin को ये कहना जो उसने अभी कहा है, ये दर्शाता है कि जंग के एक सीमा के अंदर रहेगा, इसको मान के नहीं चलना चाहिए। और जब दोनों तरफ न्यूक्लियर वेपन्स है तो इस तरह का जो कहेंगे खतरनाक दिशा अगर जंग को जंग जाता है, जंग लेती है, तो मेरे ख्याल से दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है।
लेती है जंग, उस दिशा में बढ़ती है।
और इसके इसके साथ साथ कोई ऐसे देश इस वक्त नहीं है जो कह सकता है कि हम शांति स्थापना करने के लिए हम पद, कुछ कदम बढ़ाना चाहते हैं, हम कुछ ये पेश कर रहे हैं कि इसके आधार पर शांति हो सकता है।
जी। जी। ऐसे, ऐसा कोई डायलॉग होता दिखाई नहीं दे रहा है।
तो इस पे दिक्कत की बात दूसरों के लिए ये है कि कोई भी इस पे अगुवाई करेगा वो अमेरिका और नेटो की जो देश है उनका दुश्मन माना जाएगा और उसको ये कहा जाएगा कि आप पर भी हम सैंक्शंस लगाएँगे।
जी। प्रबीर, जैसा कि नक्शे में दिखाई दे रहा है कि जो सैंक्शंस लगे थे रशिया के खिलाफ, उसमें ये देश हैं, जिस तरह से दुनिया के देशों का बंटवारा है ये काफी दिलचस्प है, क्योंकि एक साल हो गया है हम जो बात कर रहे हैं, तो इसमें कई देश हैं जिन्होंने सैंक्शंस मांगने हैं और कई ऐसे देश हैं जिन्होंने सैंक्शंस नहीं मांगे।
अब देख लीजिए, इसमें ज़्यादातर देश सैंक्शंस लगाने से इनकार कर दिया है। सैंक्शंस लगाया किसने? जैसे यूएस, कनाडा है जिसको हम कह सकते हैं, और ऑस्ट्रेलिया है जिसको हम सेटलर कॉलोनियल देश मानते हैं कि उनकी ओरिजिनल आबादी को करीब करीब क्या कहेंगे, वध करने के बाद, उनका ख़त्म करने के बाद वो वहाँ पर सेटलर्स जो थे, जो यूरोप से आए थे, उसमें बस गए और वो भी इस वक्त सबसे बड़ा वहाँ की पॉपुलेशन है।
हम्म।
अगर आप देखें तो ये सेटलर कॉलोनियल देश है, ऑस्ट्रेलिया, यूएस, कनाडा, और ये देश ऐसे हैं जहाँ से कॉलोनियल एम्पायर्स बने थे। फ्रांस है, यूके है, गुलाम किया था।
जहां से इन्होंने बाकी देशों को गुलाम किया था,
यूरोपियन यूनियन के काफ़ी देश इसमें है, इटली है, हॉलैंड है, ये सब ऐसे देश है जो कि कॉलोनियल एम्पायर स्थापित किए थे। और ये अपने आप को इस वक्त
एक जापान भी छूट गया जिसने सैंक्शंस लगाए। जी।
जापान और साउथ कोरिया है यहाँ पर।
जी।
जापान भी कॉलोनियल वॉर्स में शामिल था, आपको याद होगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पूरा साउथ ईस्ट एशिया और चाइना उसको याद करता है, इसीलिए तो ये भी एक कॉलोनियल देश ही है, हालांकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हार गया था।
जी।
पर ये अगर आप देखें तो ऐसे देश है जो इस वक्त अपने आप को घोषणा कर रहे हैं कि हम दुनिया की इंटरनेशनल वर्ल्ड ऑर्डर हम तय करेंगे। तो जी सेवन अपने नाम से नहीं बात करता, इंटरनेशनल वर्ल्ड ऑर्डर के नाम से बात करता।
जी।
क्या उसके रूल्स है हम बताएंगे, रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर का रूल्स ये देश बताएंगे। तो ये जो बात है ज़्यादातर देश दुनिया में इसको नहीं मानता इस वक्त।
क्योंकि ये बहुत अहम नक्शा इसलिए भी है क्योंकि इससे ये भी पता चलता है कि एक साल तमाम दबावों के बावजूद दुनिया का बड़ा हिस्सा ऐसा है, बड़े कॉन्टिनेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अमेरिका के इस दबाव को नहीं माना, जिसमें बिल्कुल जो लातिन अमेरिका है वो है, पूरा अफ्रीका है और पूरा यूरेशिया का एक बड़ा हिस्सा है।
तो अगर आप देखें तो यूरेशिया का सिर्फ यूरोप को छोड़ के सब देश इस वक्त सैंक्शंस के बाहर है, सैंक्शंस नहीं लगाना चाहते। पूरा अफ्रीका, पूरा लैटिन अमेरिका, मैक्सिको तक इसको सैंक्शंस नहीं लगाया रूस पे। ये तो साफ है कि इस तरह का सैंक्शंस नीति का विरोध कर रहे हैं। पर इसके साथ साथ ये भी है कि उन्होंने अगर अमेरिका का सैंक्शंस का उल्लंघन किया, और अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के बड़े पैमाने में जो सैंक्शंस है, फाइनेंशियल सैंक्शंस है, स्विफ्ट सिस्टम के ज़रिए है, उसका जिक्र आज नहीं कर रहा हूँ, पर बहुत देशों की कारोबार अब रूस से करने में काफ़ी दिक्कत पैदा किया इस सैंक्शंस ने।
जी।
तो वो अभी भी है। अफ्रीका, अगर अफ्रीकन देश रूस से कुछ चीज़ें खरीदना चाहता, आसान नहीं है उनके लिए। बड़े देश है इंडिया, चीन, तो वो इस चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, छोटे देशों को मैनेज करना मुश्किल है।
जी।
पर धमकी यही है कि अगर आपने कुछ ऐसे कदम उठाए जिससे हमारा युद्ध का लक्ष्य Ukraine में पूरा नहीं होता है, तब हम आप पर भी सैंक्शन लगाएंगे।
पूरा नहीं होता, सैंक्शंस लगाएँगे
तो अगर आप देखें कि इस वक्त क्या धमकी दी जा रही है, ब्लिंकन ने अभी चीन को धमकी दी है कि अगर आप सामरिक सहायता, मिलिट्री एड आप रूस को देंगे, तब हम आप पर भी हम सैंक्शंस लगाएंगे। ये नहीं कह रहे कि हमने अपना जो सैंक्शंस लगाए हैं रूस के ऊपर, चीन के ऊपर, वो तो अलग है, पर यह कह रहे कि कोई सामरिक ऐसी कोई मिलिट्री कोई भी सामान आप रूस के पास भेजेंगे, हम आप के ऊपर भी सैंक्शन लगा सकते हैं। गैर कानूनी है, अंतर्राष्ट्रीय कानून के मुताबिक गैर कानूनी है, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो चीन जो कि कम से कम एक कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिटर देश मानते हैं, उनको भी ये धमकी दी जा रही है। दूसरे देशों को तो दूसरे देशों को तो रहने दीजिए, उनको तो साफ है कि कुछ करेंगे तो हम आप पर सैंक्शन लगा सकते।
सीधे सीधे। हम्म। जी, सबक सिखाएंगे आपको। जी।
पर ये इकोनॉमिक चीज़ों पे नहीं, मिलिट्री एड अगर कुछ देंगे, मिलिट्री सामान कुछ भेजेंगे भेजेंगे तब।
आ, तो मुझे लगता है कि ये जो मैप है, ये जो नक्शा है, ये बहुत कुछ कह रहा है अमेरिका किस तरह से सैंक्शंस लगाता रहा है, जिन सैंक्शंस की बात एक साल बाद हम आज कर रहे हैं।
अब देखिए दुनिया में कितने देशों पर अमेरिका सैंक्शन लगा चुके हैं। ज़्यादातर देशों में तो इस तस्वीर से लगता है सैंक्शंस लगाए हैं। कम से कम चीन बहुत बड़ा हिस्सा है मैप में, रशिया बहुत बड़ा हिस्सा है, इसीलिए बड़ा दिखता भी है। बट अफ्रीकन देश काफ़ी है जिस पे ऊपर सैंक्शंस लगा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वेस्ट एशिया है, इस पे सीरिया पे सैंक्शन है, ईरान पे सैंक्शंस है, बहुत सारे और भी छोटे छोटे देशों पे, लीबिया पे सैंक्शंस है। तो सैंक्शंस के नाम पे अमेरिका दुनिया के काफ़ी बड़ा हिस्से पर सैंक्शंस ऑलरेडी लगा चुके हैं,
मतलब अपना प्रभुत्व, अपनी दादागिरी स्थापित करता रहा।
स्थापित कर चुके हैं। इसके साथ साथ ये भी धमकी है कि सैंक्शंस हमने नहीं लगाया, पर जिस पर सैंक्शंस लगाया उसके साथ अगर आप ट्रेड करोगे करोगे तब आपको हम अपना कानून के मुताबिक आपको भी घेर सकते हैं। जो आपने देखा होगा कि चीन की एक लेडी थी जो गई थी बिजनेस पर्पस के लिए आपका, तो उसको भी कनाडा में बंद किया था और काफ़ी दिन वहाँ बंद रही। उसको करीब दो साल लगा उसको छूटने में, क्योंकि कहा था ईरान के ऊपर सैंक्शन जो है उसका आपने उसका आ, क्या कहते उल्लंघन किया था।
जी। उसका उल्लंघन किया था।
तो चीन का ऊपर कोई सैंक्शंस लगाने की कोई लीगल बात नहीं है, इसीलिए वारंट तभी इशू हुआ जब कनाडा में आया और कनाडा में आने के बाद उस पर उसने केस दर्ज किया। तो ये इनडायरेक्टली डायरेक्टली बहुत सारे ऐसे कंपनीज और देशों पर सैंक्शंस बरकरार है और ये सैंक्शंस का दायरा रूस की लड़ाई में और भी बढ़ाया जा रहा है।
जी, एक चीज जो और दिखाई दे रही है जो काफी अहम है, इन शख्स की काफी चर्चा है और ये चर्चा एक ऐसे समिट के दौरान हुई जो 17 से 19 फरवरी को हुआ। और हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि इस समिट में जिस तरह से रूस को निशाने पे लिया गया, Ukraine के पक्ष में मोबिलाइजेशन करने की कोशिश की गई और चीन को धमकी दी गई, यह क्या वाकया है?
देखिए, वांग यी फॉरेन मिनिस्टर है, ब्लिंकन ब्लिंकन के साथ मुलाकात होने वाला था चीन में, ब्लिंकन जाने वाले थे, कैंसिल किया था बलून के ऊपर।
जी। जी।
आपको याद होगा बलून जो हमने चर्चा उसकी की है कि वेदर बलून था, वो किस तरह से वेदर बलून पे कंट्रोल होता नहीं है, तो वो अमेरिका के ऊपर चला गया।
जिसको हमने हाँ चर्चा की।
उसको बात के बड़ा बतंगर बना के इतनी बड़ी तरीके से पेश किया गया कि हमारे ऊपर सर्वेलेंस है लगा, ये सब तो बातें रही, ब्लिंकन गया नहीं।
जी।
अब वांग भी वांग यी जो उनकी फॉरेन मिनिस्टर है, म्यूनिख कॉन्फ्रेंस पे आके शांति की बातचीत करना चाहते थे कि किस आधार पे शांति स्थापना की जा सकती है रूस और Ukraine और नेटो के बीच में, ताकि ये जंग बंद हो, क्योंकि जंग किसी के हित में नहीं है।
जी।
तो ये रोल प्ले करने के पहले ब्लिंकन ने उन पर सरासर हमला किया, धमकी दिया।
जी। हम्म।
चीन छोटी देश नहीं है, भारतवर्ष भी छोटा देश नहीं है, इन इतने बड़े देशों पर इस तरह से सरासर धमकी नहीं दी जाती।
हम्म। जी।
उन्होंने धमकी दिया कि अगर आपने कोई मिलिट्री सामान भेजा तो आप पर भी सैंक्शन हम लगा देंगे।
जी।
तो सवाल यह है कि मिलिट्री चीज भेजना कानूनी तौर पर अंतर्राष्ट्रीय कानून के मुताबिक अगर गैर कानूनी है तो Ukraine को मिलिट्री रसद भेजना भी गैर कानूनी है।
तब तो हाँ, तब तो आप इतना इतना भेज ही रहे हैं। और जिस तरह से हमने देखा कि Biden वहाँ पहुंचकर कहते हैं 500 मिलियन डॉलर की मदद देने की बात करते हैं, तो वो भी तो मिलिट्री एड ही है जो सीधे सीधे उसमें बताया भी कि हम क्या क्या करेंगे आपके लिए।
और उसकी और भी चीज़ देख लीजिए कि 100 बिलियन डॉलर की एड नेटो देशों से Ukraine को मिल चुका है, जो हम पहले चर्चा कर चुके थे पिछले हफ्ता, और उस पर एक बहुत बड़ा हिस्सा मिलिट्री एड है।
जी।
50 प्रतिशत तो मिलिट्री एड ऑफिशियली कहा जा रहा है, पर और भी चीज़ें जोड़ के 60-70 प्रतिशत मिलिट्री एड है, तो उसकी तो जिक्र नहीं हो रही है। अब ये कह रहे हैं आप कि चीन पर धमकी धमकी ये है कि आप अगर कोई एड रूस को भेजेंगे तो हम आप पर सैंक्शंस लगाएंगे। इस सैंक्शन राज की जो राजनीति चल पड़ी है अमेरिका की ओर से, पहले भी हमने देखा दुनिया के मैप नक्शे में कितने देशों पर सैंक्शन लगाई गई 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 है, तो एक हिसाब से इन धमकियों की असर उल्टा पड़ने वाला है। लोग कह रहे हैं, बहुत सारे ऐसे अर्थनीति विशारद हैं जो इसको चर्चा करते हैं, उनका कह रहा है कि डिमिनिशिंग रिटर्न, जितना धमकी दिया जाएगा, जितना अमेरिका सैंक्शंस लगाएगा, सैंक्शंस के बाहर जो एक दुनिया है तो इसमें जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट एक दूसरे के साथ करते हैं वो बढ़ेगा, क्योंकि उनके पास चारा नहीं होगा। तो धीरे धीरे इन सैंक्शन से यूरोपियन यूनियन अमेरिका दुनिया से अलग हो जाएगा, ये संभावना दिखाई पड़ता है उनको। तो ये कहना है कि ये रास्ता अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के लिए अच्छा नहीं होगा। पर इस वक्त जो युद्ध का मोड़ है, मुझे लगता है ये तो दूर दूर की बात है।
जी।
इस वक्त तो खतरा ये है कि रूस रूस अगर आपका धमकी पालन करता है तो क्या वो हथियार से अटैक करेगा नेटो की शक्ति को?
हम्म। युद्ध और बढ़ेगा क्या?
अगर होता है तो क्या ये वर्ल्ड वॉर की तरफ नहीं बढ़ेगा? अगर ये वर्ल्ड वॉर की तरफ बढ़ता है नेटो और रूस के बीच में, तो क्या दुनिया रहेगी? तो ये सवाल हमारे जनमानस में जो जिस तरह से होना चाहिए वो नहीं हो रहा है। दुनिया लगता है कि आंख बंद करके विनाश के रास्ते पे चल रही है। ये एक बहुत खतरनाक मोड़ है इस वक्त।
जी।
इसीलिए एक साल Ukraine का युद्ध के बाद अभी जो जिस तरह से
मुझे लगता है कि सर जी।
राजनीतिक माहौल बदल रही है, उससे मुझे अंतर्राष्ट्रीय माहौल बदल रही है, उसमें लगता है कि हम और काफ़ी खतरनाक दौर पे पहुंच रहे हैं।
और युद्ध और युद्ध और युद्ध की तरफ ही कदम बढ़ते जा रहे हैं।
और बढ़ते एक जगह पे जाके ये कभी भी एक न्यूक्लियर वॉर पे परिणत परिणत हो सकता है।
विस्फोट ले सकता है।
अगर ये होता है तो दुनिया ना रहे कि हमारी दुनिया रहेगी नहीं।
जी।
तो जो आइंस्टाइन ने कहा था I do not know तीसरा महायुद्ध किस लड़ा किस अस्त्रों से लड़ा जाएगा, पर यह हमें मालूम है कि चौथा महायुद्ध जो होगा वो बोज एंड एरो से, तीर कमान से ही लड़ी जाएगी, क्योंकि सिविलाइजेशन बचेगा नहीं।
जी, तो इस आशंका को जताते हुए हम यही मानेंगे कि इस तरह के दिन दुनिया ना देखे तो बेहतर है।
शांति चाहिए, क्या हम सब मिलके इसकी आशा या प्रेशर बना सकते हैं, ये सवाल है।
जी।
और इसके लिए जन आंदोलन उन जगहों पे जहाँ चाहिए जहाँ की जहाँ से जंग की समर्थन हो रही है और जहाँ पर जंग हो रही है। तो वो हमारे सामने चैलेंज है, दुनिया के सामने, हमारे सब सबके सबके सामने ये चैलेंज।
जी, सबसे बड़ी चुनौती है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रभु। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि Ukraine युद्ध कब तीसरे विश्व युद्ध में तब्दील हो जाए इसके बारे में कोई गारंटी नहीं है। यानी युद्ध, युद्ध और नतीजा युद्ध और दुनिया का खात्मा। इस खात्मे से बचना बहुत जरूरी है। दुनिया को, हमें और आपको बचाना बहुत जरूरी है। जरूरी है उन तमाम देशों की जनता को बोलना अपनी सरकारों से कि वे सब जिंदा रहना चाहते हैं और दुनिया जिंदा रहेगी तभी अधिकारों की बात होगी। आइए हमारे साथ मिलकर देखिए विश्व कूटनीति में ये जो पेचोखम हैं ये किस तरह से हमारी आपकी जिंदगी को प्रभावित करते हैं। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए। padtal duniya bhar ki न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।